हेलो गाइज एम सलोनी वेलकम तो मैं चैनल सलोनी स्वैक तोड़ा एम गोंग तो सो यू हाव तो मेक बीट रूट फेस पैक बनाने के लिए हमें चाहिए होगा एक बीट रूट यानि चुकंदर अब मैं इसको पील ओफ करके ग्राइंडर में ग्राइंड कर लूँगे अब मैं इसको ग्राइंडर में अच्छे से ग्राइंड कर लिया है आप देख सकते हो यह कितनी अच्छी तरह से ग्राइंड हो गया है अब मैं इसका जूस निकालके अलग कर लूँगे इस छनी की हल्ट से मैं इसके जूस को अलग कर लूँगी अच्छी तरह से सुगाईज आप देख सकते हैं इसमें जूस अलग हो रहे हैं इसको मैं अच्छी तरह से और अच्छे से जूस सारे अलग कर लूगी सबसे पहले मैं इसमें लूँगी वन टी स्पून बेशन इसमें मैं थोड़ा सा जो हमारा बीट रूट का पेश्ट जो निकला था उसको मैं मिक्स करूँगी और इसमें मैं वन टेबल स्पून मिक्स करूँगी बीट रूट जूस इसमें मैं थोड़ा सा मिक्स करूँगी अलवेरा जेल यह पेश्ट काफी थीक है तो इसमें मैं थोड़ा सा रोज वाटर डाल की इसको थोड़ा सा पतला करूँगी इसमें मैं वन टेबल स्पून रोज वाटर मिक्स किया है मैंने तो आप देख सकते हैं यह अच्छी तर से पेश्ट बन के रेडी हो गया है अब इसको मैं अपने फेस पे अप्लाई करूँगी बहुत जराएं ॥ाएं बहुत झाल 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 तो गाईज आप देख सकते हो मैंने अपने फेस पे इसको अप्लाई कर लिया है इस पेस को अब मैं इसको सूखने के लिए 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दोंगी आफ्टर डैट मैं अपना फेस वास कर लूँगी नॉर्मल वाटर से तो गाईज मैरे 15 मिनट कंप्लीट हो चुके है आप देख सकते हो यह अच्छी तरह से सूख गया है तो अभी मैं अपना फेस वास कर लेती हूँ है तो गाईज मैंने अपना फेस अच्छे से वास कर लिया है आप देख सकते हो अब मैं इसका अच्छी से टॉल के हले से वाइप कर लोंगी अब देख सकते हो मेरे फेस पे पिंकिस ग्लो है जो कितना ब्यूटिफुल लग रहे है आप देख सकते हो मेरे फेस कितना ज्यादा ग्लो कर रहे है अब आप आ पूर्झल के जड़े दिन ए अब देख सकते हैं टानॉटिव लग बटा जा रहे हो ज़ रहे हैं खब अटालाण सहरेचा कि वाया आनुछ न्याली आप किटने प्लो Yuk T's एक एफ टो झाल